आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला गया है, देखिए एक Sucrose है आपको गिवन है, वाटर दिया है, enzyme A and it is converting into glucose and fructose. Next में आपको Glucose enzyme B, तो आपको दो मॉलिक्यूल्स इथेनॉल के एंड दो मॉलिक्यूल्स आपको CO2 के मिल रहे हैं। In the above reaction the enzyme A and enzyme B are, चार ऑप्शंस गिवन है, invertase and amylase, zymase and invertase, invertase and zymase and amylase and invertase. ठीक है, हमें बताना है कि कौन सा एंजाइम यहाँ पे यूज होगा। तो जो एंजाइम है वो क्या करता है, basically it catalyse the hydrolysis, यहाँ पे इनका क्या करेगा, ब्रेक डाउन कर देगा। तो जो आपका Sucrose को कन्वर्ट करता है, Sucrose से आपका Glucose और Fructose में कन्वर्ट करता है, वो आपका कौन सा एंजाइम होता है, इन्वर्टेज। हमारा क्या होगा यहाँ पे, इन्वर्टेज होता है। ठीक है, बेसिकली क्या करेगा, अगर हम यहाँ पे बात करें एंजाइम की, सो एंजाइम आपका क्या करेंगे, कैटेलाइजेस द हाइड्रोलिसिस या फिर आप ब्रेकडाउन बोल सकते हो। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि एंजाइम का रोल क्या होता है, इट कैटेलाइज द हाइड्रोलिसिस और आप कह सकते हो कि ब्रेकडाउन। ठीक है, हाइड्रोलिसिस ऑफ, यहाँ पे हमारा जो इन्वर्टेज है वो किसका करेगा, Sucrose का। ठीक है, ये अगर इन्वर्टेज की बात करें, Sucrose into fructose and glucose, किसमें कन्वर्ट करता है इसको, Fructose में एंड आपका Glucose में। जो आपका Sucrose होता है वो आपकी क्या है, डाइसेक्राइड है। ये हमारा क्या होता है, डाइसेक्राइड है, और ये इसको किस में कन्वर्ट कर देता है, इसको मोनोसेक्राइड्स में कन्वर्ट कर देता है। ये हमारे मोनोसेक्राइड्स हैं। तो इन्वर्टेज हुआ, Glucose को कन्वर्ट, Glucose के ब्रेकडाउन के लिए जो एंजाइम यूज होता है वो हमारा कौन सा एंजाइम होता है, जाइमेज। कौन सा एंजाइम होता है, जाइमेज, जो आपका क्या करेगा, Glucose को इथेनॉल और CO2 में ब्रेकडाउन करेगा। ठीक है, तो यानी इन्वर्टेज और जाइमेज। तो यहाँ पे ऑप्शन वन में अमाइलेज कह रहा है तो रॉन्ग है, जाइमेज एंड इन्वर्टेज तो ये भी रॉन्ग हुआ क्योंकि पहला इन्वर्टेज है, थर्ड करेक्ट है, फोर्थ भी हमारा रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पे अमाइलेज है। ठीक है, क्योंकि जो अमाइलेज होता है इसका मेन फंक्शन होता है ये हाइड्रोलाइज करता है किसको, glycosidic bond in starch molecule which convert the complex carbohydrate into simple sugar. तो हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ, option three, invertase and zymase. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।